तो यारो, कैसे सब कुछ ठीक चल रहा है? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक हैं। और देखो, मैंने रिसेंटली कुछ एक सीरीज़ वगैरह देखी जो कि मुझे पसंद आई और मैं आप लोग को रेकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर आपके पास भी खाली टाइम पड़ा है तो फिर इसको देखना ज़रूर। लेकिन फिर मैं सोच रहा था कि इस वीडियो का टाइटल क्या रखो जो कैची हो और लोग देख के क्लिक कर दें। तो मेरे को इससे अच्छा कोई ऑप्शन सूझा नहीं कि five movie and series you have to watch before you die देखना ज़रूरी है। नहीं देखना चाहते तो फिर जस्ट then you die मज़ाक में बोल रहा हूँ और वीडियो का टाइटल भी थोड़ा बहुत मज़ाक में लिखा है, लेकिन अटक गया। वीडियो के अंदर जो मैं मूवी सीरीज़ के नाम आपको बताने वाला हूँ, वो मज़ाक नहीं है। जिसमें से सबसे पहले आती है एक वेब सीरीज़ जिसका नाम है arcane. और देखो, मैंने इस वेब सीरीज़ को वीडियो के एकदम स्टार्टिंग में क्यों रखा है और इसको मैं एकदम बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली रिकमेंड क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि ये जो सीरीज़ है ना, वो 2021 की one of the best series में से एक है। तो मज़ाक में नहीं लेना इसको। और मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर थोड़ा बहुत डिटेल में बात किया है मेरे एनिमे चैनल के ऊपर। arcane के ऊपर एक अच्छा वीडियो वहाँ पे अवेलेबल है। लेकिन अगर आप लोगों को एकदम शॉर्ट में बताना हो तो फिर arcane जो वेब सीरीज़ है ना, वो एक गेम के ऊपर बेस्ड है लीग ऑफ़ लेजेंड्स और सीरियसली बोलूँ, इसको देखने से पहले मैंने बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगाई थी कि यार एक गेम के ऊपर वो लोग वेब सीरीज़ बना रहे हैं। कितनी अच्छी होगी, कितनी ही ज़्यादा अच्छी हो सकती है। इतनी ज़्यादा अच्छी हो सकती है तो मैंने भी नहीं सोचा था। एक ही सीज़न आया इसका जिसके अंदर नौ एपिसोड है और ये आपको देखने मिल जाएगा netflix के ऊपर। हिंदी डब अवेलेबल नहीं है। इंग्लिश अगर समझने में थोड़ी बहुत दिक्कत आती है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि इसको देखो। जो कैरेक्टर्स जो म्यूज़िक जो एनिमेशन अपने को इसके अंदर देखने मिलता है ना, बहुत ज़्यादा कमाल। नहीं सीरियसली मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे ना बस एग्ज़ाम्पल के लिए ये देखो। और अब देखने के बाद तुम ऐसा नहीं बोल सकते कि ये किसी एक आर्ट से कम है। इतना सब कुछ बोलने के बाद arcane सीरीज़ के लिए जो एक बहुत ही मेजर प्लस पॉइंट है ना, कि इसको देखने से पहले अगर आप लोगों का लीग ऑफ़ लेजेंड्स जो गेम है उसके बारे में ज़ीरो नॉलेज है, फिर भी आप इसको देख सकते हो। मैंने खुद ज़िंदगी में कभी ये गेम नहीं खेला और arcane समझने के लिए आपको भी खेलने की ज़रूरत नहीं है। बढ़ते हैं अब अगली सीरीज़ की तरफ़। netflix के ऊपर ही अवेलेबल है एक और सीरीज़ जो कि साउथ कोरिया की तरफ़ से आती है hellbound अब यहाँ पे स्क्विड गेम देखने के बाद अगर आप में से कुछ लोग South Korean movie series explore करना चाहते हो तो hellbound एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। हाँ लेकिन इसको चालू करने के बाद आपके माइंड में जो इंप्रेशन बनेंगे ना कि ये शो किस टाइप का हो सकता है, उस टाइप का बिल्कुल नहीं होगा। क्योंकि hellbound के स्टार्टिंग में वो लोग हमको ऐसा दिखाते हैं कि तीन एलियंस आते हैं। वो एक्चुअल में एलियंस है या पता नहीं, लेकिन तीन एकदम विचित्र दिखने वाले किसी दूसरे ही दुनिया के क्रीचर्स आते हैं और किसी एक इंसान को ऐसे मार के चले जाते हैं। इसके बाद ये वाला साइकिल फिर से रिपीट होता है, किसी दूसरे इंसान को पता चलता है कि वो कल मरने वाला है और जो टाइम उसको बताया गया था एग्जैक्ट उसी टाइम पे वो तीनों वापस आते हैं, उसको मार के चले जाते हैं। अब इतना सुनने के बाद आप लोग यहाँ पे जज करने की कोशिश करो कि सीरीज़ किसके बारे में होगी, इंसान वर्सेस एलियंस सुपर हीरोज नहीं। ये जो सीरीज़ है ना, वो एक फिक्शन वाला सेटअप तो यूज़ करती है आप लोगों को स्टोरी बताने की, जिसके अंदर मेन पॉइंट्स होते हैं रिलीजन और कैसे इंसानों के जो बिलीव्स हैं गॉड को लेके वो चेंज किए जाते हैं, जिसकी वजह से वो इंसान खुद एक जानवर बन जाते हैं। अब यहाँ पे मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैंने इसको एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट तरीके से डिस्क्राइब नहीं किया है, क्योंकि इसको डिस्क्राइब करना ही डिफ़िकल्ट है। आप जब सीरीज़ देखोगे ना, तभी आपको समझ में आएगा कि ये किसके बारे में है। और सीरियसली आपको इसके अंदर जो चीज़ें देखने मिलेंगी ना, वो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। हाँ लेकिन जो एक रिलीजियस बिलीफ की मैं बात कर रहा हूँ कि लोग ऐसा मानने लगते हैं, भगवान ने तेरे को पनिशमेंट दी है, तेरे को सहना पड़ेगा। ये जो कंसेप्ट है ना, वो इस सीरीज़ के सेंटर में है। अगर आप लोगों को कुछ एक थोड़ा बहुत सीरियस लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंट देखना है hellbound ट्राई कर सकते हो, सिर्फ़ छह एपिसोड है और हिंदी डब अवेलेबल है। सीरियसली सोसाइटी के अंदर रहने के लिए सोसाइटी से अपने परिवार को बचाने के लिए इंसान किस हद तक जा सकता है hellbound के अंदर दिखाया जाएगा आपको। इसके बाद देखो रिकमेंडेशन की लिस्ट में जो नंबर तीन पे एक सीरीज़ जिसको देखे मेरे को टाइम तो हो चुका है, लेकिन फिर भी मेरे को ऐसा फील हो रहा है कि मेरी ऑडियंस में से बहुत सारे लोगों ने उसको नहीं देखा। तो रिकमेंड कर देता हूँ cobra kai. और देखो मैंने आज तक जितने भी लोगों को रिकमेंड किया नहीं, वो पहले बोलते हैं, नाम ऐसा क्यों है? एनिमे है क्या? नहीं, असली इंसान दिखाए गए हैं, कराटे के बारे में है ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं शायद ये क्या तीसरी बार रिकमेंड कर रहा हूँ। मैंने जब इसको अपने दोस्तों को दिखाया तो वो भी देखने से मना कर रहे थे, लेकिन एक बार उन्होंने देखना चालू किया तो फिर रुके नहीं है साले। आज के टाइम तक cobra kai के तीन सीज़न आ चुके हैं, तीनों ही की तीनों netflix के ऊपर अवेलेबल है हिंदी में भी। फोर्थ सीज़न इसका आने वाला है अभी थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर को, तो उससे पहले देख के खत्म कर लो। cobra kai जो सीरीज़ है ना, वो एक्चुअल में कंटिन्यूएशन है द कराटे किड मूवीज़ का, पुरानी वाली, ये वाली नहीं। और अगर आप लोगों को cobra kai बहुत अच्छी तरीके से समझना है तो फिर आप वो पुरानी मूवीज़ देख लो, ऐसा मैं रिकमेंड करूँगा। लेकिन अगर आप लोगों को नहीं टाइम है, नहीं देखने का मन कर रहा तो फिर ठीक है, डायरेक्ट सीरीज़ देख लेना, क्योंकि सीरीज़ ने इतना तो अच्छा काम किया है कि अगर आपने मूवीज़ नहीं देखा लेकिन फिर भी वो सीरीज़ आप लोगों को हैंडल कर लेगी। हाँ, आप लोग थोड़ा बहुत नॉस्टैल्जिक ज़रूर फील नहीं करोगे कि यार इस कैरेक्टर को तो कितने सालों पहले देखा था, अभी फिर से आ रहा है, लेकिन फिर भी cobra kai के अंदर अपने को जो कैरेक्टर्स देखने मिलते हैं ना और उनके बीच में क्या रिलेशन एक दूसरे से, वो देख के मज़ा आ जाता है। इसके ऊपर से जो कराटे अपने को दिखाएगा वो भी बढ़िया, देखना ज़रूर, मेरा पर्सनल फेवरेट है। और अगर आपने इसके तीनों सीज़न देख लिया तो फिर आप भी मेरी तरह बोलोगे कि cobra kai नेवर डाइज। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये सिर्फ़ netflix की क्यों बातें किए जा रहा है, तीन सीरीज़ के नाम बताया तीनों netflix के ऊपर, पैसा मिला है क्या इसको? नहीं, वो खुद रेट कम कर दिए, मेरे को क्या पैसा देंगे। इसलिए आगे जो मैं आप लोगों को एक मूवी और एक सीरीज़ रिकमेंड करने वाला हूँ वो दोनों netflix के ऊपर अवेलेबल नहीं है। netflix छोड़ो, वो अवेलेबल कहाँ पे है ये मेरे को भी नहीं पता, तो मैंने कहाँ से देखा ये मत पूछना, ठीक है। लेकिन जैसे भी हो आपको देखना है बिफोर you die. जिसमें से रिकमेंडेशन नंबर फोर एक मूवी आती है oldboy, ये भी साउथ कोरियन, और मैंने भी इसको बहुत टाइम पहले देखा था, लेकिन फिर भी मैं अभी रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप जब इस मूवी को देख के खत्म करोगे ना तो फिर आपको एकदम बहुत ज्यादा डिस्गस्टिंग फील होना चाहिए कि यार छी थू क्या देख लिया मैंने, बादल बहुत हराम खोर है साला, कुछ भी रिकमेंड करता है। मैं ये सब कुछ क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये सारी चीजें मैंने फील की थी जब मैंने इस मूवी को देख के खत्म किया था तो। लेकिन इतना सुनने के बाद डर मत जाना क्योंकि मूवी एक्चुअल में बहुत ज्यादा बढ़िया है। और आप लोगों को एक्साइट करने के लिए मैं oldboy मूवी का एक बहुत ही ज्यादा आइकॉनिक वाला फाइट सीन आप लोगों को दिखा सकता हूँ, लेकिन दिखाऊँगा नहीं क्योंकि वो देखने के बाद आपको लगेगा कि शायद ये फिर एक एक्शन मूवी है। नहीं, ये एक एक्शन मूवी नहीं है, इसके अंदर एक्शन होता है। इसलिए मूवी को पूरा का पूरा देखना है। इसका जब क्लाइमैक्स आएगा ना, दिमाग का भरोसा हो जाएगा। ऐसे ट्विस्ट, ऐसे टर्न देख के बोलेगे याक छी थू, लेकिन देखना ज़रूर। यहाँ तक कि ये जो oldboy South Korean movie है ना, उसका हॉलीवुड के अंदर रीमेक भी बनाया गया है, जिसमें आपने मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के थैनोस चचा और वांडा जी भी थी। लेकिन गलती से वो हॉलीवुड रीमेक मत देख लेना, क्योंकि जो ओरिजिनल साउथ कोरियन मूवी थी ना, उसका बस एक सस्ती वाली कॉपी ही बनाई है। रिकमेंडेशन की लिस्ट में जो नेक्स्ट सीरीज़ आती है ना, उसका नाम है बनी गर्ल सेनपाई या फिर अगर इसका एक्चुअल पूरा नाम मैं बोलने जाऊँ तो फिर Rascal does not dream of bunny girl senpai ये सीरीज़ देखने के लिए अगर आप लोगों को मुझे एक्साइट करना होता ना तो फिर मैं आप लोगों को इनकी फ़ोटो दिखाता। काफ़ी खूबसूरत मोहतरमा है बनी गर्ल के आउटफिट में। लेकिन भले सीरीज़ के नाम के अंदर बनी गर्ल हो, इसके स्टार्टिंग में वो लोग आप लोगों को बनी गर्ल दिखा भी देंगे। बट ये उसके बारे में नहीं है। इनफैक्ट ये सीरीज़ आप लोगों को ठरक ऐसे जगह के अंदर बुलाती है और उसके बाद फिजिक्स के लेक्चर सिखाती है। नहीं सीरियसली मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। क्योंकि इस सीरीज़ के अंदर अपने को इतने सारे theoretical physics physics theoretical physics physics के इतने सारे टर्म्स देखने मिल जाएँगे। इसको देखते वक्त अगर आपने उनको समझ लिया तो फिर आप भी किसी साइंटिस्ट से कम नहीं। लेकिन अगर वो साइंस वाले स्टफ़ समझ में नहीं भी आए ना, फिर भी जो सिचुएशंस अपने को दिखाते हैं, वो ज़रूर समझ जाओगे और वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके ऊपर से सीरीज़ के जो दो मेन कैरेक्टर है, वो जिस तरीके से एक दूसरे की लेते हैं मतलब बातों बातों में मज़ा आता है देखने में। वीडियो के अंदर अब मैं जब इतने ज़्यादा हटके डिफरेंट movie series के रिकमेंडेशन दे रहा था तो मैंने बोला ये भी दे देता हूँ यार, क्योंकि ये तो एक्चुअल में बहुत ज़्यादा हटके। लेकिन अगर यहाँ पे आप लोगों को एक बात नहीं पता कि ये जो भी सारी movie series के नाम मैंने आप लोगों को बताया, मैंने जब देख के खत्म करता हूँ तो मुझे कैसी लगी और देखना चाहिए या नहीं, ये सारे फ़र्स्ट जो मेरे थॉट्स है वो सब मैं Instagram पे डाल देता हूँ। hellbound और arcane का भी डाला था। आगे चल के अगर वीडियो बनने से पहले रिकमेंडेशन चाहिए तो फॉलो कर लेना। नो वे आने तक अब मैंने अनइंस्टॉल तो कर दिया Instagram, लेकिन उसके बाद फिर से चालू करूँगा। और क्योंकि अपने को नो वे के स्पॉइलर नहीं चाहिए, इसलिए कॉमेंट सेक्शन भी रीड नहीं करने वाला मैं। मिलेगा आप सीधा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मतलब इस चक्कर में हॉकाई को ही भूल गया मैं, सॉरी।